Hello friends, welcome back my YouTube channel biology science. आज हम आप लोगों को डीएनए अणु की रासायनिक संरचना को समझाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। प्रत्येक डीएनए बृहदाणु डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड नामक monomers का बना polymer होता है। कहने का मतलब यह है कि हर एक डीएनए अणु बड़े अणु डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड के एकलकों का बना बहुलक होता है। अब इसे बहुलक क्यों कहा जाता है? तो डीएनए है वो किसका बना होता है? डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड का बना होता है। और डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड कई यौगिकों के एक साथ जुड़ने से बनता है, यानी इसमें कई सारे यौगिक होते हैं जो मिलकर के डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड का निर्माण करते हैं, इसीलिए बहुलक इसे कहा गया है। इस प्रकार से विभिन्न न्यूक्लियोटाइड के जुड़ने से बनी पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला बहुलक अथवा polymer कहलाती है। चलिए आगे आते हैं। प्रत्येक डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड अणु तीन यौगिकों के जुड़ने से बनता है। तो डीएनए अणु तीन यौगिकों के मिलने से बनता है। उनमें से पहला है पेंटोज शर्करा। तो पेंटोज शर्करा, इसमें डीऑक्सीराइबोज शर्करा पाई जाती है। फिर दूसरा है फास्फेट समूह, तीसरा है नाइट्रोजनी क्षारक या नाइट्रोजन बेस। चलिए इन तीनों को संक्षिप्त रूप से जल्दी से एक एक करके समझ लेते हैं। तो पहला है पेंटोज शर्करा या पेंटोज शुगर। तो इसमें कुल मिलाकर के डीऑक्सीराइबोज शर्करा होती है, यानी C five H ten O four होता है। और इसमें कार्बन परमाणुओं को प्राइम नंबर से व्यक्त करते हैं, एक दो तीन चार पांच, इस तरह से प्रदर्शित किया जाता है। कार्बन परमाणुओं को नंबरों से दर्शाया जाता है। अब इसे पेंटोज शर्करा क्यों कहा जाता है? क्योंकि इनमें पांच कार्बन होते हैं, इसीलिए इसे पेंटोज शर्करा कहते हैं। बता दें कि यदि यहाँ आरएनए आनुवंशिक पदार्थ होता, चूंकि हम यहाँ डीएनए बता रहे हैं, अगर यहाँ पर आरएनए आनुवंशिक पदार्थ की संरचना होती, रासायनिक संरचना, तो उसमें डीऑक्सीराइबोज की जगह पर राइबोज शर्करा होती। चूंकि यहाँ पर हम डीएनए बता रहे हैं इसलिए डीऑक्सीराइबोज शर्करा है। चलिए अब आते हैं दूसरे फास्फेट समूह पर। फास्फेट समूह या फास्फेट ग्रुप के अंतर्गत केवल फास्फोरिक अम्ल आता है, जिसे PO4 से व्यक्त करते हैं। फिर तीसरा है नाइट्रोजनी क्षारक। नाइट्रोजनी क्षारक या नाइट्रोजनस बेस कहा जाता है। तो इसमें कुल मिलाकर के इसको दो भागों में बांटा गया है। पहला प्यूरीन क्षारक या प्यूरीन बेस और दूसरा है पिरिमिडीन क्षारक या पिरिमिडीन बेस। अब पहले को प्यूरीन क्षारक को देख लेते हैं। तो प्यूरीन क्षारक को दो भागों में बांटा गया है। पहला है एडिनिन, इसे ए से व्यक्त किया जाता है, और दूसरा है ग्वानिन, इसे जी से व्यक्त किया जाता है। तो प्यूरीन क्षारक दो चीजों से मिलकर बना है, एडिनिन और ग्वानिन। फिर आते हैं पिरिमिडीन क्षारक पर या पिरिमिडीन बेस पर। तो ये भी दो चीजों से मिलकर बना हुआ है, थाइमीन और साइटोसिन। थाइमीन को टी से व्यक्त किया जाता है या टी से प्रदर्शित करते हैं और साइटोसिन को सी से प्रदर्शित किया जाता है। एक बात यहाँ पर आप लोगों को याद रखना है कि डीएनए की संरचना में केवल थाइमीन और साइटोसिन होता है। ये पिरिमिडीन की बात कर रहे हैं। पिरिमिडीन जो क्षारक हैं, डीएनए की संरचना में थाइमीन और साइटोसिन होता है। जबकि अगर आरएनए की संरचना होती तो आरएनए की संरचना में थाइमीन की जगह पर यूरेसिल पाया जाता है। क्या होगा, अगर आरएनए की संरचना है तो थाइमीन की जगह पर जो पिरिमिडीन क्षारक है वहां पर यूरेसिल होगा। ये चीज आप याद रखेंगे। तो इस प्रकार से अब तक की हम लोगों ने जाना कि पेंटोज शर्करा, फास्फेट समूह और नाइट्रोजन बेस, इन तीन चीजों से मिलकर डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड का अणु बनता है अथवा डीएनए बनता है। अब एक बात ये कि यदि इन तीनों में फास्फेट ना हो तो न्यूक्लियोसाइड उसे कहेंगे। यानी इन तीनों में से अगर एक को हटा दिया जाए, जो फास्फेट समूह है, फास्फेट ग्रुप है, इसको अगर हटा दें हम तो उसे क्या कहेंगे? न्यूक्लियोसाइड कहेंगे, साइड। और यदि तीनों होंगे तो न्यूक्लियोटाइड कहेंगे, यानी साइड की जगह पर टाइड हो जाएगा। और अगर फास्फेट हटा देंगे तो साइड कहेंगे। चलिए अब देखते हैं कि पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला कैसे बनेगी। तो डीऑक्सीराइबोज शर्करा अणु के पांचवें स्थान का कार्बन परमाणु फास्फोरिक अम्ल के एक अणु से पांच फास्फोएस्टर बंध द्वारा जुड़कर डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड बनाता है। और चार तरह के नाइट्रोजनी क्षारकों के आधार पर डीऑक्सीराइबोटाइड्स भी चार प्रकार के होते हैं। और ये चारों प्रकार के न्यूक्लियोटाइड जुड़कर पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला अथवा चेन का निर्माण करते हैं। प्रत्येक श्रृंखला या चेन में एक न्यूक्लियोटाइड के डीऑक्सीराइबोज शर्करा में पांचवें स्थान के कार्बन से जुड़ा फास्फेट समूह, पांचवें स्थान के कार्बन से जुड़ा फास्फेट समूह दूसरे न्यूक्लियोटाइड के डीऑक्सीराइबोज शर्करा में तीसरे स्थान के कार्बन से फास्फोएस्टर बंध द्वारा जुड़ा होता है। इसीलिए पांचवें से तीसरे तक को फास्फोडाइस्टर बंध कहा जाता है। तो ये है पूरा शुगर का स्ट्रक्चर जो आप देख रहे हैं, ये पूरा शुगर का स्ट्रक्चर है या पेंटोज शर्करा है। इसमें नंबरिंग को देखा जाए तो एक, दो, तीन, चार और पांच, तो इस पांचवें स्थान से फास्फेट समूह जुड़ा हुआ है। अब अगर दूसरे न्यूक्लियोटाइड की शर्करा को देखें या दूसरे स्ट्रक्चर को देखें शर्करा वाले को, तो इसमें फास्फेट समूह तीसरे स्थान के कार्बन से जुड़ा हुआ है। फास्फेट समूह कहां से जुड़ा है? तीसरे स्थान के कार्बन से जुड़ा हुआ है।
और यह किस बंध से जुड़ा है? तो फास्फोडाइस्टर बंध द्वारा जुड़ा हुआ है, फास्फोडाइस्टर बंध से। इसीलिए यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से लेकर के यहाँ तक पूरा फास्फोडाइस्टर बंध कहलाता है, अथवा तीसरे स्थान से पांचवें कार्बन के बीच फास्फेट समूह को मिलाकर फास्फोडाइस्टर बॉन्ड कहते हैं, फास्फोडाइस्टर बॉन्ड। अतः पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला में दो न्यूक्लियोटाइड्स के शर्करा अणु फास्फेट अणु द्वारा परस्पर जुड़े होते हैं। कहने का मतलब यह है पॉलीन्यूक्लियोटाइड जो श्रृंखला है इसमें दो न्यूक्लियोटाइड्स के शर्करा अणु फास्फेट अणु द्वारा परस्पर जुड़े हुए हैं। इस प्रकार शर्करा फास्फेट शर्करा के संयोग से एक दंड सदृश संरचना बन जाती है, डंडे जैसी रचना बन जाती है। यह पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला की रीढ़ बनाती है, यानी जो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन है उसकी बैकबोन का निर्माण करती है। नाइट्रोजनस क्षारक इस दंड को बनाने में भाग नहीं लेते हैं। जो नाइट्रोजनस क्षारक हैं इस दंड को बनाने में भाग नहीं लेते हैं। ये शर्करा अणुओं के प्रथम कार्बन से जुड़े होते हैं। जैसा कि आपको स्ट्रक्चर में दिख रहा है, ये C1 से जुड़े हुए हैं, जो फर्स्ट प्लेस है, पहला स्थान है, वहां से देखिए जो नाइट्रोजन क्षारक हैं, चाहे वो थायमीन हो चाहे ग्वानिन हो, पहले में देखिए थायमीन से जुड़ा हुआ है और फिर इधर ग्वानिन से जुड़ा हुआ है, तो उससे जुड़े होते हैं। और पार्श्व ग्रुप के या पार्श्व समूह के रूप में इस दंड में समकोण बनाते हैं और पार्श्व यानी बगल से समकोण का निर्माण करते हैं। इस दंड में देख लीजिए समकोण जैसा बना हुआ है। फास्फेट अणुओं के कारण पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाएं अम्लीय होती हैं। अब चूंकि इसमें फास्फेट अणु पाए जाते हैं, इसीलिए जो पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाएं होती हैं ये अम्लीय होती हैं।